नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम देखने वाले हैं यहाँ पर Army GD का जो प्रैक्टिस सेट नंबर हो जाता है राम सिंह यादव बुक का 33 बा। इससे पहले के 32 मैंने आपको डाल रखे हैं, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दे रखा है, वहाँ पे जाके आराम से सारे के सारे आप वॉच कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी चलते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर 33 की ओर, ठीक है। प्रैक्टिस सेट नंबर 33 की ओर। 100 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होता है, एक घंटे का आपको समय देखने को मिलता है, 50 क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। ये आपका एक प्रकार से मॉडल पेपर आता है राम सिंह यादव, जो 50 प्रैक्टिस सेट आते हैं, ठीक है। जो 50 प्रैक्टिस सेट वाली बुक आती है, किसी को बुक चाहिए 50 प्रैक्टिस सेट वाली तो भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है लिंक, ठीक है। उस बुक का ओनली 25 रुपये में आपको यहाँ पे मिल जाती है। कितने रुपये में? ओनली 25 रुपये में राम सिंह यादव की जो 50 प्रैक्टिस सेट होते हैं उसकी बुक मिल जाती है, ठीक है। तो यहाँ से आप खरीद सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। अगर किसी को राम सिंह यादव की बुक चाहिए, ठीक है, अगर किसी को राम सिंह यादव की जो बुक होती है, ओरिजिनल जो बुक होती है, ठीक है, ओरिजिनल कुछ दो प्रकार की बुक आती है, एक डुप्लीकेट आती है, एक ओरिजिनल आती है। जिसको ओरिजिनल चाहिए वो भी ओनली 25 रुपये में आपको दी जा रही है। दोनों बुकों का कॉम्बो हो जाता है आपका ओनली 50 रुपये में, ठीक है। अगर ये दोनों बुकें आप आराम से पढ़ लेते हो, ठीक है, अगर आप खरीद कर इन्हें पढ़ सकते हो, ठीक है, तो पढ़ लेना, क्योंकि यहीं से सारे के सारे 50 के 50 क्वेश्चन यहीं से देखने को मिलते हैं, यही क्वेश्चन सारे के सारे रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। तो अभी स्टार्ट करते हैं, फटाफट बढ़ते हैं अपनी वीडियो की ओर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 की बात करते हैं। देखो ये चार भागों में डिवाइड होता है। पहले भाग में आपको सामान्य ज्ञान देखने को मिलेगा, दूसरे भाग में आपको देखने को मिलेगा, दूसरे भाग में जो देखने को मिलेगा आपको साइंस के 15 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, फिर आपके 15 क्वेश्चन मैथ के हो जाते हैं, फिर 5 क्वेश्चन आपके हो जाते हैं रीजनिंग के। तो इस प्रकार से 50 क्वेश्चन आपके हो जाते हैं टोटल, ठीक है। तो अभी स्टार्ट करते हैं, फटाफट आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। पहले क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? यहाँ देखा है अर्जुन अवार्ड दिया जाता है। जो अर्जुन अवार्ड है वो किस क्षेत्र में दिया जाता है ये आपसे पूछ रखा है, किसके लिए दिया जाता है। पहली बात 2020 में, 2020 में जो अर्जुन पुरस्कार दिए गए हैं 27 लोगों को दिए गए हैं, ठीक है। 2020 में हाल ही में जो अर्जुन पुरस्कार दिए गए थे तो वह आपके दिए गए थे 27 लोगों को। ये भी आपको क्या है याद होना चाहिए, ठीक है। बात करें जो अर्जुन अवार्ड हैं वो किसके लिए जाते हैं, ये विशिष्ट खिलाड़ियों के योगदान के लिए दिए जाते हैं। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है बहुत ही राइट हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, कश्मीर घाटी का मुख्य शहर है। जो कश्मीर घाटी का मुख्य शहर है वो आपका कौन सा होता है? देखो बार बार रिपीट हुआ क्वेश्चन हो जाता है ये, ठीक है। पठानकोट की बात करें ये आपके श्रीनगर में जम्मू कश्मीर में आके पड़ता है। श्रीनगर की बात करते हैं ये बिल्कुल राइट हो जाएगा। आ, कश्मीर घाटी है, यहाँ पर घाटी की बात कर रहा है तो कौन सा पड़ता है, घाटी में पड़ता है आपका श्रीनगर। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है बहुत ही राइट आंसर आपका हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को दो, क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है यहाँ पर किस देश को मध्यरात्रि के सूर्य का देश कहा जाता है। मध्यरात्रि के सूर्य का देश किसे कहा जाता है ये आपको बताना है। तो थोड़ा सा समय आपको दिया जा रहा है, ठीक है, इसका आंसर दीजिएगा सभी लोग। बिल्कुल जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है नॉर्वे, ठीक है। नॉर्वे जो है वो मध्यरात्रि के सूर्य का देश एक प्रकार से हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की ओर। यहाँ देखा है तुम्हारा सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो आपको बताना है कि सत्यमेव जयते जो है वो कहाँ से ले रखा है, ठीक है। सभी लोग को यहाँ पर आंसर देना है, बताइएगा। बिल्कुल, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव दे रखा है तुम्हारा हॉटलाइन क्या है। जो हॉटलाइन है वो होती क्या है आपको बताना है, ठीक है। आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है हॉटलाइन का। ये हॉटलाइन है क्या, ठीक है, बिल्कुल। तो एक दूर संचार कड़ी हो जाती है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर आपका कौन सा हो जाएगा। दे रखा है तुम्हारा वुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल हो जाता है। जो वुल फाइटिंग है वो किस देश का राष्ट्रीय खेल आपका हो जाता है, इसका आंसर देना है सभी लोगों को। बिल्कुल, इसका आंसर कौन सा होने वाला है। बात करें ये बैल की सवारी करने वाला एक खेल होता है, वुल फाइटिंग जो होता है ये एक बैल की सवारी करने वाला एक खेल होता है। तो ये किस में खेला जाता है, ये आपका स्पेन में खेला जाता है, ठीक है। तो बात करते हैं बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है, तो ये स्पेन का हो जाता है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्वेश्चन नंबर सेवन देखा है तुम्हारा बिहू किस राज्य का पारंपरिक नृत्य है, ठीक है। बिहू किस राज्य का पारंपरिक नृत्य है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा, तो बिहू किसका हो जाएगा, असम का हो जाएगा। जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर एट देखा है लंदन किस नदी के किनारे स्थित है। तो लंदन किस नदी के किनारे स्थित है ये आपको बताना है। सारे के सारे क्या टिपिकल क्वेश्चन आपका हो जाता है, क्योंकि टिपिकल ऑप्शन ही दे रखे हैं, ठीक है। तो इसका आंसर देना है यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है थेम्स, बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है, ठीक है। थेम्स इसका होगा। बाकी कंफ्यूज करने के लिए टेम्स, हैम्स, जेम्स आपको दे रखे हैं, आपको याद रखना है कौन सा ऑप्शन नंबर डी थेम्स हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। देखा तुम्हारा नक्शे का प्रयोग क्या खोलने, क्या खोजने के लिए, सॉरी, नक्शे का प्रयोग क्या खोजने में किया जाता है ये आपको बताना है। दूरी, दिशा, लंबाई, उपरोक्त सभी। तो आपको पता है जो नक्शा होता है, ठीक है, जो मैप हमारा होता है उसके अंदर दूरी, दूरी भी मापी जाती है और दिशा भी होती हैं और क्या होती है लंबाई वगैरह, ये सारे कुछ होता है। तो यहाँ पर जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, ठीक है। बिल्कुल आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन का सभी लोगों को आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर आपका कौन सा हो जाएगा। देखिए भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन है, तो भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर आपको बताना है, ठीक है, कौन है, तो आपको बताइएगा इसका आंसर कौन सा हो जाएगा। बिल्कुल, तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है। तो बात करें जो वर्तमान में हमारे राष्ट्रपति हो जाते हैं वो कौन है, रामनाथ कोविंद जी हैं, है ना, कौन है, कोविंद जी आपके हो जाते हैं वर्तमान में राष्ट्रपति। कौन से नंबर वाइज हैं, तो ये चौदहवें नंबर के आपके राष्ट्रपति हो जाते हैं, ठीक है। और बात करते हैं प्रथम नंबर की, यहाँ पर सारे के सारे हम राष्ट्रपति देख लेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट यहाँ से हो जाता है आपके एग्जाम के लिए। तो बात करते हैं प्रथम जो राष्ट्रपति थे वो आपके हो जाते हैं, ये आपके हो जाते हैं राजेंद्र प्रसाद जी। कौन हो जाते हैं, राजेंद्र प्रसाद जी हो जाते हैं प्रथम राष्ट्रपति। अगर प्रथम महिला राष्ट्रपति की बात करेगा, ठीक है, प्रथम महिला राष्ट्रपति की अगर पूछ लेता है तो कौन थी, ये आपकी प्रतिभा पाटिल जी हो जाती हैं। कौन, प्रतिभा पाटिल जी हो जाती हैं। कौन से नंबर वाइज थी ये भी आपको याद होना चाहिए, बारहवें नंबर की राष्ट्रपति थी, ठीक है। यही बात करते हैं प्रथम राष्ट्र, प्रथम राष्ट्रपति भी हो गए और प्रथम महिला राष्ट्रपति भी हो गए प्रतिभा पाटिल जी। और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बनता है कि 2020 में जिनकी डेथ हुई है वह राष्ट्रपति कौन हो जाते हैं, तो वह आपके हो जाते हैं प्रणब मुखर्जी, ठीक है। कौन आते हैं? प्रणब मुखर्जी जी जो हो जाते हैं, उनकी डेथ हुई है 2020 में, ठीक है। ये कौन से नंबर वाइज थे ये पूछ सकता है कि तो तेरहवें नंबर के आपके राष्ट्रपति हो जाते हैं कौन? प्रणब मुखर्जी, जिनकी 2020 में हाल ही में डेथ हुई थी, ठीक है, सितंबर अक्टूबर में। तो आगे बढ़ते हैं, फिर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर तो पूछ रखा था कि भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है, तो वह आपके हो जाएंगे भारत के राष्ट्रपति। और यहाँ से और क्वेश्चन बन जाते हैं कि थल सेना के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में, ठीक है, थल सेना के अध्यक्ष कौन है, और वायु सेना के अध्यक्ष कौन है, ठीक है, वायु सेना के अध्यक्ष कौन हो जाते हैं, और नौसेना के अध्यक्ष कौन है। तो सारे के आपको याद होना चाहिए। थल सेना के कौन है? थल सेना के हो जाते हैं नरवणे जी, ठीक है, कौन है? नरवणे जी हैं वर्तमान में। और बात करें वायु सेना के धनुआ जी हैं, ठीक है, वायु सेना के कौन हैं? वायुसेना के धनुआ जी हैं। यही हम बात करते हैं नौसेना के, तो नौसेना के वर्तमान बात करें तो करमबीर सिंह हो जाते हैं। कौन? करमबीर सिंह हो जाते हैं। तो सारे के सारे डिटेल में आपको बता रखा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में एक तो बनना ही बनना है, ठीक है, याद कर लेना सभी के लिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, इलेवन का आंसर दीजिएगा सभी लोग। इलेवन का आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, ठीक है। देखा विश्व में सबसे गहरा महासागर कौन सा है, ठीक है, विश्व में सबसे गहरा महासागर कौन सा हो जाता है, इसका आंसर दीजिएगा सभी लोग। अगर छोटा की बात करें, यहाँ पर बड़ा दे रखा है, ठीक है, यहाँ पर विश्व में सबसे गहरा, सॉरी सबसे गहरा या सबसे बड़ा महासागर दे रखा है, मगर यहाँ पर हमें यह भी याद होना चाहिए कि सबसे छोटा महासागर कौन सा होता है, तो वह आपका होता है आर्कटिक महासागर। कौन सा होता है? वह आपका आर्कटिक महासागर आपका हो जाता है। ये भी आपको क्या होना चाहिए, याद होना चाहिए। छोटा कौन सा होता है? आर्कटिक महासागर है। बड़ा कौन सा होगा? वह आपका हो जाता है प्रशांत महासागर। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन का देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा। देखा है भारत ने गोवा को पुर्तगालियों से कब आज़ाद किया था, तो आपको यह भी याद होना चाहिए, इसके डिटेल में देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले जो पुर्तगाली आया था वो कौन था? वास्को डी गामा था। कौन था? है ना, Vasco da Gama. Vasco da Gama सबसे पहले पुर्तगाली था जो भारत में आगमन हुआ था। कब हुआ था? ये कालीकट बंदरगाह जो कहाँ पड़ता है? केरल में पड़ता है, चौदह सौ अट्ठानवे में है। कब आया था? चौदह सौ अट्ठानवे में जो वास्को डी गामा था वो भारत आया था, ठीक है, इसने भारत की खोज थी। और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बन जाता है कि चौदह सौ बानवे, चौदह सौ बानवे में अमेरिका की खोज की थी। किसने? अमेरिका की खोज की थी। किसने की थी? ये आपके हो जाते हैं कोलंबस जी, ठीक है। कौन हो जाते हैं? ये कोलंबस जी हो जाते हैं जिन्हें अमेरिका की खोज की थी अठारह सौ चौदह सौ बानवे में। ये भी आपको याद होना चाहिए। वास्को डी गामा जो पुर्तगाली पहला था तो भारत में आया था, वो कब आया था? चौदह सौ अट्ठानवे में इनका आगमन हुआ था। सबसे पहले आए थे और सबसे बाद में ही पुर्तगाल गए थे, ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए। वो कब गए थे? इन्होंने गोवा को आज़ाद किया था उन्नीस सौ इकसठ में। तो उन्नीस सौ इकसठ में ये गए थे और कब आए थे? ये चौदह सौ अट्ठानवे में पुर्तगाली आए थे और उन्नीस सौ इकसठ में कब गए थे? सबसे पहले आए थे और सबसे बाद में यह गए थे। तो बात करते हैं यहाँ पर आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है उन्नीस सौ इकसठ, तो बहुत ही राइट आंसर आपका हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो भी लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब करना है और आगे के लिए क्या कर देना है भाई, शेयर भी कर देना है वीडियो के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है तुम्हारा, पेरिस किस नदी के किनारे स्थित है? तो पेरिस किस नदी के किनारे स्थित है ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसका आंसर दीजिएगा सभी लोग।
बिल्कुल यहाँ पर नदी पूछ रखी है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, पेरिस किस नदी के किनारे स्थित हो जाता है? सभी लोग यहाँ पर आंसर देते हुए बिल्कुल सही। जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सीन नदी के किनारे स्थित है पेरिस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पेरिस किसकी राजधानी है? फ्रांस की राजधानी हो जाती है। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखा, नेशनल बोटेनिकल गार्डन किस शहर में स्थित है? ठीक है, नेशनल बोटेनिकल गार्डन किस शहर में स्थित है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर जो आंसर रहने वाला है कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है? तो बिल्कुल सही, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है लखनऊ, तो बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा एच वन एन वन क्या है? जो एच वन एन वन है वो है क्या, ठीक है, ये किसका नाम है, एक प्रकार से ये आपसे पूछ रखा है घुमाकर, ठीक है। तो इसका आंसर कौन सा जाएगा? स्वाइन फ्लू का हो जाता है रासायनिक नाम, ठीक है, एच वन एन वन, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम पूछा जाता है आपके। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपको हो जाता है। आप चलते हैं भाग सेकंड की ओर, जिसमें आपको साइंस के देखने को मिलेंगे पंद्रह क्वेश्चन, ठीक है। तो इन पंद्रह क्वेश्चनों को देखते हैं फटाफट, और जितना भी स्कोर आपका इस बार रहे, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताना है। बात करते हैं यहाँ पर, देखिएगा एल्यूमिनियम का मुख्य अयस्क कौन है, ठीक है। एल्यूमिनियम का जो अयस्क है वो आपको बताना है, एल्यूमिनियम का अयस्क कौन सा होता है, ठीक है, बिल्कुल। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है बॉक्साइट, बिल्कुल राइट आंसर हो जाए हो जाता है, ठीक है। एल्यूमिनियम का मुख्य अयस्क कौन सा है? बॉक्साइट। यही पूछता है आपके एग्जाम में, ठीक है, यही पूछता है बार बार, तो इसको क्या है बिल्कुल याद कर लेना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर सेवनटीन का आंसर बताएगा। देखा है तुम्हारा हास्य गैस कौन सी है? तो हास्य गैस कौन सी होती है, इसका रासायनिक नाम भी याद होना चाहिए। एन, एन कौन सा होता है? हास्य गैस, ठीक है, होता है तुम्हारा एन टू ओ। कौन सा होता है? एन टू ओ, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड, जिसे कहते हैं कौन सा? नाइट्रस ऑक्साइड। तो हास्य गैस कौन सी हो जाती है? आपकी नाइट्रस ऑक्साइड आती है एन टू ओ। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है, बिल्कुल भाई राइट आंसर आपका हो जाता है, ठीक है। इसका रासायनिक नाम एन टू ओ, नाइट्रस ऑक्साइड। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा, हमारा कौन सा हो जाता है, ठीक है। यहाँ देखा है आग बुझाने के लिए कौन सी गैस काम में ली जाती है? तो बार बार रिपीट हुआ क्वेश्चन, कम से कम पांच बार आपको मैंने क्वेश्चन करवा रखा है ये, ठीक है। अगर आप डेली मेरी वीडियो देखते होंगे तो बिल्कुल आपको पता होगी, ठीक है। तो रखा है आग बुझाने के लिए कौन सी गैस काम में ली जाती है? तो भाई आपकी हो जाती है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, सी ओ टू। तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? Option number D, option number C यहाँ पर राइट हो जाएगा। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपको हो जाता है। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है कि तुम्हारा कौन सा स्तनपायी अंडे देता है? तो कौन सा जो स्तनधारी है वो अंडे देता है, ये आपसे यहाँ पर पूछ रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर बताएगा इसका आंसर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। स्तनपायी अंडे देता है, देखो चिड़िया तो होगा नहीं, ठीक है। कंगारू बच्चे देता है, ये भी ये भी गलत है। चमगादड़ बच्चे देता है, ये भी गलत। तो अंडे कौन देता है? एक ये तो होगा, है ना, बिल्कुल। ऑप्शन भी काट के हम यहाँ पर जा सकते हैं, तो हो जाएगा तुम्हारा डक वर्ल्ड प्लेटिप्स, ठीक है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ट्वेंटी का आंसर दीजिएगा सभी लोग। यहाँ रखा है तुम्हारा लेपेरोस्कोपी का संबंध किससे है, ठीक है। लेपेरोस्कोपी जो होती है उसका संबंध किससे होता है ये आपको बताना है। यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। तो बताइएगा यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा।
ध्यान से देखिएगा, ठीक है, उसके बाद आंसर दीजिएगा। बिल्कुल, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है, ठीक है, सर्जरी और रोग की जांच के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, क्योंकि आप, आपके जो जॉब है उससे रिलेटेड क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है, इसलिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका हो जाता है कि लेप्रोस्कोपी जो है किससे हो जाता है, ये सर्जरी और रोग की जांच के लिए हो जाता है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है, बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं ट्वेंटी वन, यहाँ पर देखिए इसका आंसर आपका कौन सा रहने वाला है, ठीक है। यहाँ देखा है द्रव की चतुर्थ अवस्था कौन सी है, द्रव की चतुर्थ अवस्था जो है वो कौन सी हो जाती है बताना है। एक तो होती है ठोस, ठीक है, एक होती है गैस, एक होती है तरल, अब चौथी कौन सी होती है, चौथी आपकी एक ही बचेगी, कौन सी, प्लाज्मा। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन का सभी लोग आंसर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, निम्न में से कौन सा मिश्रित उर्वरक है, ठीक है, मिश्रित उर्वरक बताना है कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। मिश्रित उर्वरक आपका कौन सा हो जाता है बताइएगा। अमोनियम सल्फेट की बात करते हैं तो ये मिश्रित उर्वरक नहीं है, ठीक है। और आपका बात करें यहाँ पर देखिएगा यूरिया, यूरिया भी बिल्कुल नहीं है, ठीक है, क्योंकि एन टू इसमें नाइट्रोजन होती है। तो बात करते हैं यहाँ पर कौन सा हो जाएगा बिल्कुल राइट, एन पी के, यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला बताइएगा। बिल्कुल, तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर एन और पी और के दे रखा है। के से हो जाता है पोटेशियम, पी से आपका हो जाता है फास्फोरस और एन से हो जाता है नाइट्रोजन। तो इस प्रकार से नाइट्रोजन, फास्फोरस और के पोटेशियम। तो यहाँ पर बात करते हैं तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। ये गैसों का क्या है, मिश्रण है, ये गैसों का क्या है, मिश्रण आपका हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन का देखिएगा ट्वेंटी थ्री, ठीक है। इसका देखा है तुम्हारा निम्न में से गाय का दूध किस विटामिन का प्रमुख स्रोत है। तो गाय का जो दूध होता है उसमें कौन सा विटामिन पाया जाता है ये आपको बताना है, ठीक है। बिल्कुल बताएगा यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो बिल्कुल सही, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, ठीक है, रेटिनॉल, तो बिल्कुल राइट आंसर आपको हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा ट्वेंटी फोर देखा है तुम्हारा, टाइफाइड किस हिस्से को प्रभावित करता है। जो टाइफाइड रोग है वो किस हिस्से को प्रभावित करता है ये आपको बताना है। यहाँ पर आंसर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। बिल्कुल यकृत को, फेफड़ा को, पेट को या फिर आंत को। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है, ठीक है, आंत को, तो उन लोगों का आंसर बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है। दे रखा है तुम्हारा किस दांत में, किस दांत के तीन जोड़े होते हैं, ठीक है, तीन जड़ें होती हैं, सॉरी, किस दांत की तीन जड़ें होती हैं ये आपको बताना है। यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है, ठीक है, मोलर या फिर प्री मोलर, इंसीजर या फिर रखा है तुम्हारा कैनाइन। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है, सभी लोग यहाँ पर आंसर देते हुए।
तो बिल्कुल सही, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है मोलर, ठीक है, मोलर किसे कहते हैं, दाढ़ को कहते हैं, ठीक है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है। ट्वेंटी सिक्स देखिएगा, निम्न में से किसके पाचन में लार मदद करती है? जो लार है वो किसके पाचन में मदद करती है, ये आपको बताना है, ठीक है। बिल्कुल ये स्टार्च को किसमें चेंज कर देता है, मंड में चेंज कर देती है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है, स्टार्च को यह मंड में चेंज करती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, कहते हैं निकट दृष्टि दोष किस कारण से होता है, ठीक है। निकट दृष्टि दोष जो है वो किस कारण से होता है ये आपको बताना है, ठीक है। आइरिस के स्थान बदलने से, या फिर देखा है तुम्हारा कमज़ोर मांसपेशी से, या फिर आँख के पुतली के आकार में परिवर्तन होने से, रेटिना की कमज़ोरी से। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है, ठीक है। तो बिल्कुल सही, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा। इसमें क्या होता है, आंख की जो पुतली होती है वो क्या होती है, बड़ी हो जाती है। तो आंख की पुतली का आकार में परिवर्तन मतलब बड़ा हो जाना, ठीक है। आंख की पुतली के आकार में परिवर्तन होता है मतलब बड़ी हो जाती है, तो क्या होता है, निकट दृष्टि दोष होता है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़िएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा जाएगा, ट्वेंटी एट। देखा मनुष्य के मस्तिष्क का औसत वजन कितना होता है। अगर हम जेंट्स की बात करते हैं ये होता है तुम्हारा तेरह सौ पचास ग्राम, ठीक है। तेरह सौ पचास ग्राम औसत होता है तुम्हारा किसका, जेंट्स का, सॉरी लेडीज़ वाला होता है, ठीक है। और चौदह सौ ग्राम की बात करते हैं तो ये आपका होता था, हो जाता है तुम्हारा जेंट्स वाला, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा राइट आंसर आपको हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं दे रखा है तो बस एक ही रखा है पाँच सौ, ठीक है। पाँच सौ करीब में हम पहुँच जाएंगे क्योंकि चौदह सौ तो है ही, तो हम कहाँ जाएंगे, पाँच सौ की ओर जाएंगे, ठीक है। ऐसा कोई बाकी नहीं दे रखा है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा। वैसे लेडीज़ की बात करते हैं तेरह सौ पचास ग्राम का होता है और जेंट्स की बात करते हैं चौदह सौ ग्राम का आपको हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है, देखा तुम निम्न में से कौन सा संक्रमण संक्रामक रोग हवा के हवा के फैलने से होता है, ठीक है। तो आपको बताना है हवा से कौन सा संक्रमण रोग होता है, हैजा होता है, तपेदिक, टाइफाइड या फिर प्लेग। यहाँ पर बताएगा कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, ठीक है, तपेदिक, इसे हम टीबी की बीमारी भी कहते हैं, जो टीबी की बीमारी, ठीक है। अभी बात करें इसका जो टीबी डे मनाया था वो कब मनाता है, चौबीस मार्च को, ठीक है। चौबीस मार्च को क्या मनाते हैं, टीबी डे मनाते हैं, ठीक है। चौबीस मार्च को टीबी डे मनाते हैं। और अब अभी जो दो हज़ार बीस वाला जो बजट आया था उसमें दो हज़ार पच्चीस तक, ठीक है, दो हज़ार पच्चीस तक टीबी मुक्त करने की बात कही गई है, ठीक है। इट्स टाइम इसकी क्या है, थीम है। इसकी दो हज़ार बीस की बात करें थीम, ये क्या है, इट्स टाइम आपकी हो जाती है, ठीक है। इट्स टाइम, क्योंकि हम दो हज़ार पच्चीस तक क्या करेंगे, इसे ख़त्म करने का लक्ष्य है, ठीक है, दो हज़ार बीस के बजट में बताया था। तो यहाँ पर बढ़ते हैं आगे की ओर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, टीबी, क्योंकि टीबी को दो हज़ार पच्चीस तक क्या करा है, खत्म करने का लक्ष्य रखा गया है। और इसका टीबी डे मनाते हैं चौबीस मार्च के लिए। और इसकी थीम जो दो हज़ार बीस की जो थीम थी वो क्या थी, इट्स टाइम आपकी हो जाती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि ये लक्ष्य रखा गया है इसलिए इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है। एग्जाम में ये क्वेश्चन आपके एग्जाम आने की हंड्रेड परसेंट संभावना है, ठीक है। बात करते हैं तुम्हारा पानी का घनत्व अधिकतम होता है कितना होता है, पानी का घनत्व अधिकतम बताना है कितना होता है, ठीक है, बिल्कुल।
देखो अगर हम घनत्व की बात करते हैं, क्योंकि जब इसे आ, हम गर्म करते हैं तो 100 डिग्री सेल्सियस पे क्या होता है, ये भाप बन जाता है। तो इसके जो कण होते हैं, ठीक है, अणु जो होते हैं वो क्या होते हैं, दूर दूर हो जाते हैं और ये भाप बन के क्या होता है, उड़ जाता है। अगर हम इसे 4 डिग्री सेल्सियस से, ठीक है, चार, चार डिग्री सेल्सियस से अगर हम इसे कम करते हैं, ठीक है, 4 डिग्री सेल्सियस से अगर हम इसे कम करते हैं तो ये क्या बन जाता है, बर्फ़ बन जाता है, ठीक है, ये क्या बन जाता है, बर्फ़ बन जाता है। तब भी इसका जो घनत्व होते हैं, जो कण होते हैं, अणु होते हैं, वो भी क्या होते हैं, दूर दूर हो जाते हैं, इसका आकार क्या होता है, बढ़ जाता है, ठीक है। तो बात करें जो 4 डिग्री सेल्सियस होता है, इसमें क्या होता है, 4 डिग्री सेल्सियस पे ये क्या होता है, पानी जो द्रव होता है, ठीक है, वो द्रव रहता है, ठीक है, पानी जो होता है वो हमेशा द्रव में ही रहता है। तो इसका जो अधिकतम घनत्व होता है वो 4 डिग्री सेल्सियस पे आपका हो जाता है, ठीक है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है। अब चलते हैं भाग थ्री की ओर। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे पंद्रह क्वेश्चन, ठीक है, पंद्रह क्वेश्चन आपको मैथ को देखने के मिलेंगे, तो इनको ही फटाफट देख लेते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपके सामने मैथ का, फटाफट आंसर दीजिएगा। थर्टी वन देखा तुम्हारा एक आयताकार मैदान का क्षेत्रफल इतने वर्ग मीटर है जिसकी लंबाई 125 मीटर है, तो चौड़ाई ज्ञात करना है, बताइएगा यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आयत क्या होता है, बिल्कुल सेम होता है इस प्रकार से, ठीक है, चौड़ाई बराबर होती है, लंबाई बराबर होती है। तो इसका जो क्षेत्रफल का जो फार्मूला होता है वो कौन सा होता है, लंबाई गुणे क्या होता है, चौड़ाई आपका हो जाता है, ठीक है, लंबाई गुणे चौड़ाई इसका फार्मूला होता है। तो इसमें पुट कर देना है। क्षेत्रफल कितना दे रखा है, क्षेत्रफल की जगह क्षेत्रफल लिख दीजिएगा, ठीक है। मैंने बारह सौ, सॉरी थोड़ा रुकिएगा, साफ नहीं दिख रहा है, ठीक है, साढ़े बारह सौ मैंने क्या कर दिया, इसका पूरा क्षेत्रफल लिख दिया, ठीक है। और इसकी जो लंबाई है, लंबाई कितनी रखी है तुम्हारी, 125 लंबाई दे रखी है, तो चौड़ाई कितनी हो जाएगी, चौड़ाई आपकी हो जाती है, चौड़ाई तो यहाँ पर ज्ञात करने को क्या रखा है, ठीक है, तो चौड़ाई हमें क्या करना है, ज्ञात करना है, ठीक है। तो फटाफट सॉल्व करेगा। तो अगर मैं चौड़ाई बराबर रखूंगा तो चौड़ाई बराबर कितना हो जाएगा, ये बारह हज़ार पाँच सौ, ठीक है, बारह हज़ार पाँच सौ बटे कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस हो जाएगा, एक सौ पच्चीस से एक सौ पच्चीस बार कट जाएगा, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, सौ तुम्हारा हो जाएगा। तो इसकी जो चौड़ाई हो जाएगी तुम्हारी कितनी हो जाएगी, सौ मीटर आपकी हो जाती है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन का फटाफट आंसर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, थर्टी टू। देखा यदि दस बीस एक्स प्लस चालीस अनुपात समानुपात में है तो x का मान ज्ञात करना है, यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है। तो आप बिल्कुल सेम कर सकते हो, समानुपात का फार्मूला यहाँ पर लगा सकते हो, ठीक है, बीस यहाँ पर डबल समानुपात का ये फार्मूला होता है, ठीक है, और बड़ा कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। इससे इसकी मल्टीप्लाई हो जाएगी, इससे इससे मल्टीप्लाई हो जाएगी, ठीक है, ये कहाँ पर कितना हो जाएगी, यहाँ पर दस मल्टीप्लाई चालीस हो जाएगा, नीचे कितना हो जाएगा, बीस मल्टीप्लाई एक्स, बीस से काटेंगे, बीस दूनी चालीस, दस दूनी कितना हो जाएगा, बीस, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा आपका, बीस निकल के आ जाता है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है बीस, ठीक है, बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, थर्टी थ्री। देखा है तुम्हारा, यदि दस जनवरी दो हज़ार चार को मंगलवार था तो दस जनवरी दो हज़ार पाँच को कौन सा दिन होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। बहुत ईजी क्वेश्चन दे रखा है आपके एग्जाम के लिए, तो सारे के सारे ईजी क्वेश्चन देखने को, क्योंकि रीजनिंग का है, ठीक है, कैलेंडर का क्वेश्चन हो जाता है। तो बात करते हैं यहाँ पर दस जनवरी, ठीक है, अगर दस जनवरी को, ठीक है, ध्यान रखना, दस जनवरी को अगर दो हज़ार चार पूछ रखा है तो क्या है, मंगलवार है, ठीक है, क्या है, मंगलवार आपका हो जाता है। तो पूछ रखा है कि 10 जनवरी, ठीक है, 10 जनवरी और 2005 को, 10 जनवरी 2005 को कौन सा दिन होगा, ये आपसे पूछ रखा है। तो एक बात आपको ये भी होना चाहिए कि जनवरी है, यहाँ पर कहाँ है, जनवरी में है हम, और जनवरी क्या है, जनवरी 2004 है, और 2004 हमेशा क्या होता है, लीप वर्ष होता है, क्योंकि 4 से कट जाएगा, है ना, तो ये क्या हो जाएगा, लीप वर्ष आपका हो जाएगा। तो 2004 है लीप वर्ष, इसका मतलब इसमें जो फरवरी होगी, इसमें जो फरवरी आपकी रहने वाली है वो कितने की रहने वाली है, 29 दिन की रहने वाली है, 28 दिन की नहीं होगी क्योंकि लीप वर्ष है। तो ये कितने दिन की है, उनतीस, उन, अट्ठाईस दिन की नहीं होकर ये आपकी 29 दिन रहने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएंगे, 2 दिन ऐड हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि 2 दिन ऐड करेंगे क्योंकि यहाँ पर क्या है, लीप वर्ष दे रखा है, और यहाँ पर जनवरी तक ही पहुँचना है, एक साल बढ़ा रहा है तो एक साल में कितने 2 दिन ऐड हो जाएंगे। तो मंगल के बाद 2 जोड़ेंगे, बुध बृहस्पति, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बृहस्पतिवार हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बृहस्पति, बृहस्पतिवार आपका हो जाएगा, ठीक है। 10 जनवरी 2005 को कौन सा दिन होगा, फिर बृहस्पतिवार होगा, या फिर कह सकते हैं गुरुवार, ठीक है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है गुरुवार, उनका आंसर बहुत अच्छे होगा, बहुत ही अच्छे प्रकार से खेल गए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन से खेलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है, ठीक है, बिल्कुल इस क्वेश्चन को फटाफट खेल के आंसर देना है। इस क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है, देखा तुम्हारा एक साइकिल चालक की चाल 12 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो चाल मीटर प्रति सेकंड में आपको बताना है, मीटर प्रति मिनट, सॉरी मीटर प्रति मिनट पूछ रखा है यहाँ पर, ध्यान से देखना, ठीक है। मीटर प्रति मिनट में कितनी रहने वाली है ये आपको बताना है। तो फटाफट आंसर दीजिएगा, इसका आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है। देखो 12 किलोमीटर देखा है, 12 किलोमीटर ऊपर तो किलोमीटर रहेगा, नीचे क्या होगा, घंटा, मतलब एक घंटा ही तो होगा, है ना, एक घंटा एक हॉर्स लगा सकते हैं, ठीक है। अगर बात करते हैं 12 किलोमीटर, जब इसे मीटर में चेंज करूंगा तो मैं क्या करूंगा, क्योंकि एक किलोमीटर में 1000 मीटर होते हैं तो 1000 से क्या करूंगा, मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है। 1000 से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया। नीचे क्या करना है, मिनट में चेंज करना है, एक घंटे को अगर मिनट में चेंज करूंगा तो 60 से मल्टीप्लाई करूंगा ना, बिल्कुल सही। तो 12 पंजे कितना हो जाएगा 60, 5 से काटूंगा, 5 दूनी कितना हो जाएगा 10, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 200 मीटर प्रति मिनट आपका हो जाएगा। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर, अ, 200 मीटर प्रति मिनट आ रहा है तो बहुत ही अच्छी प्रकार से वह खेल गए हैं, ठीक है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, 35 का आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है। देखा तुम्हारा, यदि चाल 1 किलोमीटर प्रति घंटा है तो किसके बराबर है, ये आपको बताना है, ठीक है। 1 किलोमीटर प्रति घंटा, ध्यान रखना 1 किलोमीटर है और एक ही घंटा है, ठीक है, एक ही घंटा है, किसमें है, मीटर प्रति सेकंड में सारे दे रखे हैं। अगर मैं 1 किलोमीटर को मीटर में चेंज करूंगा तो कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 1 किलोमीटर 1000 मीटर होते हैं तो 1000 से मैं क्या करूंगा, मल्टीप्लाई करूंगा किलोमीटर में। यहाँ पर 1 घंटे है, अगर मैं इसे सेकंड में बनाऊंगा तो पहले मुझे मिनट में चेंज करना पड़ेगा, तो 60 से मल्टीप्लाई करूंगा क्योंकि 1 घंटे में 60 मिनट होते हैं, और फिर 60 से मल्टीप्लाई क्योंकि सेकंड में चेंज करना है तो 60 से फिर मल्टीप्लाई करना पड़ेगी, ठीक है। तो इतना हमारा हो जाता है। अब इसे हम काटेंगे वही हमारा आंसर हो जाएगा। मगर यहाँ पर क्या दे रखा है, डायरेक्ट पूछ रखा है कि 1000 तो ऊपर हो ही जाएंगे, ठीक है, और नीचे छः छः कितने हैं, 3600, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 3600 हो जाएंगे, तो कितना आ जाएगा एक हज़ार बटे छत्तीस सौ आपका हो जाता है, बिल्कुल राइट आंसर, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल सेम ही दे रखे हैं, बाकी कोई, आ, एक प्रकार से पूरा सॉल्व करने को नहीं दे रखा है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है, ठीक है, बिल्कुल। तो इस क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखा है तुम्हारा, चार रुपये प्रति दर्जन के हिसाब से अठारह किलो का मूल्य ज्ञात करना है, यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, चार रुपये प्रति दर्जन के हिसाब से अठारह किलो का मूल्य निकालना है, ठीक है। तो बात करते हैं कि चार रुपये के कितने मिल रहे हैं, बारह केले, चार रुपये के कितने मिल रहे हैं, बारह केले मिल रहे हैं। पूछ रखा है कि अठारह केले कितने रुपए के मिलेंगे, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, अठारह से मल्टीप्लाई कर दूंगा, है ना, अठारह से क्या करूँगा, मल्टीप्लाई कर दूंगा। अगर चार तिया हो जाएगा बारह, तीन पर तीन कितना हो जाएगा अठारह, इसका मतलब कितने रुपए के हो जाएंगे, ये छः रुपए के आपके हो जाएंगे अठारह के लिए। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है तो बिल्कुल बहुत ही अच्छी प्रकार से वे खेल गए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को खेलना है, फटाफट आंसर देना है इसका। तो थर्टी सेवन का आंसर देगा, देखा है तुम्हारा, यदि बारह आदमी अथवा अठारह औरतें एक खेत की कटाई चौदह दिनों में करती हैं तो आठ आदमी और सोलह औरतें मिलकर उस खेत की कटाई कितने दिन में करेंगे, ये आपको बताना है। बहुत ही इजी क्वेश्चन दे रखा है, ठीक है। अगर फार्मूला अगर तुम डेली मेरी क्लास लेते होगे, ठीक है, तो बहुत ही आराम से इस क्वेश्चन को खेल जाओगे, ठीक है। तो फटाफट आंसर दीजिएगा, इसका आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है। देखो बात करते हैं यहाँ पर बारह आदमी और अठारह औरतें, ठीक है। फिर देखा है तुम्हारा कि चौदह दिनों में ये क्या करते हैं, अपना काम फाइनल कर लेते हैं, ठीक है। तो जो काम फाइनल होता है वो कहाँ लिखते हैं, सबसे ऊपर। मैंने आपको ट्रिक बता रखी है इसकी करने की। तो सबसे ऊपर कहाँ रखते हैं, टोटल काम, जो काम इतने दिनों में हुआ, ठीक है। टोटल हमने काम कहाँ रख दिया, ऊपर। उसके बाद सेकंड जो मैन होते हैं और वुमेन वो ले लेते हैं हम। मैन कहाँ लेते हैं, एक सेट में, ठीक है। मैन सॉरी मैन आठ दे रखे ना, तो आठ में मैन कहाँ लूँगा, एक साइड में। वुमेन इधर रखे हैं तो वुमेन कहाँ लूँगा, एक साइड में लूँगा, ठीक है। और बटे में इसी के नीचे इन्हीं की संख्याओं को लेते हैं। यहाँ मैन दे रखा है तो यहाँ भी मैन है, तो मैन कहाँ लिख लेंगे, ये वाला मैन पहले वाला बाद में लिखेंगे उसके नीचे, ठीक है। ये भी औरत वाला कहाँ लिखेंगे, बाद में लिखेंगे औरत वाले के नीचे। और क्या कर देंगे, फिर हम इसका एडिशन कर देंगे। तो ये हमारा क्या होता है, एक प्रकार से ट्रिक बन जाती है, ठीक है। तो बिल्कुल अब इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर बिल्कुल राइट आंसर आने वाला है, ठीक है। सॉल्व कीजिएगा फटाफट। यहाँ पर हो जाएगा तुम्हारा चौदह, नीचे कितना हो जाएगा तुम्हारा, एल सी मान सकते हैं अठारह छत्तीस, बारह के बारह चौबीस बारह छत्तीस, बिल्कुल छत्तीस हो जाएगा तुम्हारा, ठीक है। तो छत्तीस का मान लेंगे हम, एल सी मान लेंगे, नीचे छत्तीस आ गया, और यहाँ पर छत्तीस, बारह तीन छत्तीस, आठ तीन कितना हो जाएगा चौबीस, प्लस एल सी मान कर रहा हूँ मैं, ठीक है। और यहाँ पर छत्तीस अठारह छत्तीस हो जाएगा, सोलह दूनी बत्तीस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर एल सी मान के मैं सॉल्व कर रहा हूँ, ये ध्यान रखना, ठीक है। ऊपर क्या हो जाएगा चौदह, नीचे कितना हो जाएगा चौबीस, दोनों को ऐड करूँगा, यहाँ पर छः हो जाएगा, तीन दो पाँच हो जाएगा, ठीक है। और बड़े कितना हो जाएगा छत्तीस, छत्तीस कहाँ चला जाएगा, नीचे होगा, ऊपर ये हो जाएगा, ठीक है। तो चौदह मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा छत्तीस हो जाएगा, और नीचे कितना हो जाएगा आपका छप्पन हो जाएगा। सॉल्व कीजिएगा फटाफट, यहाँ पर क्या आने वाला है, दो से काट दूंगा, दो से चौदह, यहाँ से काटेगा दो से, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, ठीक है। कटेगा अट्ठाईस, किससे कटेगा फिर, फिर दो से काट के देख लेते हैं, ठीक है। दो एकम दो पॉइंटों में आ गया क्या, पॉइंटों में नहीं आ रहा है, इसका मतलब क्यों नहीं कट रहा है भाई, छत्तीस दूनी नहीं कट रहा है, ठीक है। दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, गड़बड़ हो रहा है, क्या बात है।
चौदह आ गया, ठीक है, एक सेट में। चौदह मल्टीप्लाई छत्तीस, चौदह मल्टीप्लाई छत्तीस बटे छप्पन, ठीक है यार, कट तो सी ना। बिल्कुल, देखते हैं काट के भी, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर दो एकम दो और दो चौक आठ हो जाएगा, यहाँ पर दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल, सात दूनी कितना हो जाएगा चौदह और दो अट्ठे दो, दो नीम कितना हो जाएगा अठारह, तो कितना हो जाएगा नौ दिन में ये फाइनल कर देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, नौ डेज हो जाएगा। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है, बहुत ही अच्छी प्रकार से वे खेल गए हैं, ठीक है। तो ये आपकी ट्रिक होती है एक प्रकार से, टोटल जो काम जितने इसमें करता है वो ऊपर लिखते हैं, उसके बाद जो लास्ट वाले होते हैं मैन वाले, लास्ट मैन एक साइड में लिया, वुमेन लास्ट वाला पहले लिख दिया, ठीक है, एक साइड में लिख दिया मैंने। उसके बाद उसी के नीचे उनको हम लिखते हैं और फिर क्या करते हैं, एडिशन कर देते हैं, इसको सॉल्व करते हैं, तो कितना आ जाएगा, नौ दिन हमारा निकल के आ जाएगा। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर भाई नाइन आ रहा है, बहुत ही अच्छे प्रकार से भाई खेल गए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन का जो आंसर रहने वाला है हमारा कौन सा हो जाएगा, ठीक है, थर्टी एट। देखा है तुम्हारा पांच छात्रों की लंबाई क्रमशः इतनी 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 रखी है, औसत लंबाई आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो औसत लंबाई आपकी क्या रहने वाली है, तो आपको बता रखा है औसत बराबर क्या होता है, औसत बराबर होता है सभी संख्याओं का सभी संख्याओं की संख्या, ठीक है। तो सभी संख्याओं का योग हमें करना है पहले तो, ठीक है, थर्टी प्लस फोर हो जाएगा, ठीक है, फिर प्लस चार फिर हो जाएगा तुम्हारा, सॉरी रुकिएगा, पचास, फिर साठ, फिर सत्तर, ठीक है। और बटे की संख्याओं की संख्या एक दो तीन चार पाँच, तो संख्याएं कितनी हैं पाँच, बस ऐड इनसे ऐड करने और पाँच से करने डिवाइड करना है, आंसर हो जाएगा, ठीक है। यही कर लीजिएगा, इसी प्रकार सॉल्व कर लेते हैं। ऐड अगर एडिशन करो तभी आप कर सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पर सॉर्ट कर रहा हूँ काट के यहीं पर, ठीक है। पाँच छः कितना हो जाएगा तीस, पाँच छः तीस, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच एक पाँच, पाँच दूनी दस, यहाँ करेंगे पाँच एक पाँच, पाँच चौक बीस, यहाँ करेंगे पाँच एक पाँच, पाँच छः तीस, सबको ऐड कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा तीस, तीस दो बत्तीस, ठीक है, तीस चालीस, चालीस कितना हो जाएगा चालीस, और ये हो गया पचास, पचास से कितना हो गया छप्पन। तो यहाँ पर आंसर कौन सा रहने वाला ये देखना है, ठीक है। बिल्कुल आठ दो दस और छः चार दस, फिर भी दो छः बचेगा ना, पाँच छः तीस, तो यहाँ पर तो छप्पन आना चाहिए ना, रुकिएगा, पाँच छः तीस होगा, पाँच छः चालीस होगा, पाँच एक पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच एक पाँच, पाँच चौक बीस, पाँच सॉरी पाँच एक पाँच दस आएगा यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर कितना आएगा आपका, पाँच एक पाँच, पाँच दूनी दस आएगा, बारह आएगा यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर कितना आएगा आपका चौदह आएगा। अब एडिशन करेंगे, ठीक है, तो कितना आएगा देखते हैं अभी, ठीक है। आठ दो कितना हो जाएगा दस, दस और दस कितना हो जाएगा बीस का जीरो, हासिल लगा दो, दस बीस तीस कितना हो जाएगा पचास हो जाएगा। तो आपका जो औसत आने वाला है कितना हो जाएगा फिफ्टी हो जाएगा। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, बहुत बहुत ही अच्छा खेल गए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा होता है थर्टी नाइन। देखा तुम्हारा आ, कितने प्रतिशत दर पर एक राशि आठ वर्ष में दुगनी हो जाएगी, ठीक है। कितने प्रतिशत दर पर एक राशि आठ वर्ष में दुगनी हो जाएगी, ये आपको बताना है। आठ वर्ष में दुगनी कब होगी, एक बार बताइएगा, इसे आप माइंड में ही सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। एक बार बताइएगा, कोई राशि हंड्रेड परसेंट है, ठीक है, कोई राशि कितने रुपए है, हंड्रेड रुपये है, वो कितनी हो रही है, दो सौ रुपये हो रही है, मतलब दुगनी हो रही है, ठीक है। दस सौ तो क्या होगी, खुद होगी, सौ ही तो बड़ी होगी, अरे सौ ही तो बड़ी होगी, इसका मतलब सौ परसेंट थी, सौ परसेंट बढ़ी बढ़ गई तभी तो दो सौ हो गई। तो बिल्कुल, तो हमें आठ साल में क्या बढ़ाना है, सौ परसेंट बढ़ाना है। आठ साल में क्या बढ़ाना है अभी, सौ परसेंट बढ़ाना है। तो हम एक्स यहाँ पे मान लेते हैं, ठीक है। अगर मैं इसकी मल्टीप्लाई करूँगा मुझे सौ आना चाहिए, तो मुझे कंफर्म हो जाए कि हाँ इतना परसेंट बढ़ रही है। तो मुझे एक्स का मान ज्ञात करना है कि एक्स परसेंट बढ़ रही है, तो सौ को क्या करूँगा, आठ से मैं दूंगा भाग, ठीक है। भाग दोगे तो कितनी बार जाएगा, आठ, आठ दूनी कितना, सॉरी आठ एक आठ हो जाएगा, ठीक है। बचे कितना, दो, बीस हो गए, आठ दूनी सोलह, चार, आठ पंजे, आठ पंजे कितना हो जाएगा, चालीस, तो कितना हो जाएगा, बारह पॉइंट फाइव परसेंट आपका निकल के आ जाएगा। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, बहुत ही अच्छी प्रकार से वह खेल गए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है, यहाँ दे रखा है तुम्हारा फिफ्टी। एक आदमी एक खिलौना एक हज़ार रुपये में खरीदता है और उसे इतने रुपए में बेचता है, तो उसका लाभ प्रतिशत आपको ज्ञात करना है कितना रहने वाला है, ठीक है। बिल्कुल फटाफट इसका आंसर दीजिएगा, इसे तो माइंड में ही सॉल्व कर सकते हैं, इस प्रकार से आपके डिजिट देखें, ठीक है। तो बात करते हैं एक आदमी का जो आदमी ने जो खिलौना खरीदा है उसका क्रय मूल्य कितना है। क्रय मूल्य की बात करते हैं तो एक हज़ार रुपये है क्रय मूल्य, ठीक है। और उसका जो विक्रय मूल्य है, मतलब पंद्रह सौ बेच रहा है ना, तो इसका विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, विक्रय मूल्य आपका हो जाएगा पंद्रह सौ रुपये, ठीक है। तो उसने हज़ार रुपये में खरीदा, पंद्रह सौ बेच दिया, प्रॉफिट कितना हुआ, प्रॉफिट आपका हुआ पाँच सौ रुपये का, ठीक है। पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट है, प्रॉफिट हमेशा क्या होता है, क्रय मूल्य पर होता है, ठीक है। तो क्रय मूल्य हमारा कितना रखा है, हंड्रेड दे रखा है। परसेंटेज में चेंज करना है, सौ से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो कट जाएगा और जीरो जीरो कट जाएगा, कितना परसेंट हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट हो जाएगा। इसे उसी प्रकार से निकाल भी सकते हैं। देखिए कितना बड़ा भी फिफ्टी, पाँच सौ ही तो बड़ा, सौ पे बड़ा कितना, पाँच सौ, हज़ार पे कितना बड़ा भाई, पाँच सौ ही तो बड़ा, मतलब कितना बड़ा, आधा बड़ा, तो आधा कितना हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट। इसे माइंड में ही सॉल्व कर सकते थे, ठीक है। जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, बहुत ही अच्छी प्रकार से वह खेल गए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है, फोर्टी वन दे रखा है तुम्हारा, तीन घंटे पैंतालीस मिनट डैश सेकंड के बराबर है, कितने सेकंड के बराबर है आपको बताना है। तीन घंटे पैंतालीस मिनट कितने सेकंड के बराबर है, ये आपसे पूछ रखा है। बहुत ईजी क्वेश्चन है, आराम से कर सकते हो इसके लिए, ठीक है। तीन घंटे, एक बात देखिएगा, तीन घंटे हैं, घंटों को जब मैं मिनट में चेंज करूंगा साठ से, सेकंड में चेंज करूंगा तो फिर साठ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, बिल्कुल। उसके बाद प्लस करूंगा क्योंकि पैंतालीस दे रखे हैं मिनट, ठीक है। मिनट को मुझे सेकंड में चेंज करना है, फिर मुझे साठ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। अब इसका एडिशन कर लूंगा, मेरे पास मान निकल के आ जाएगा, ठीक है। एक्स का मान यहाँ पर निकल गया, एक्स मान लेता हूँ, ठीक है, कुछ भी मान सकते हो। तो बात करते हैं यहाँ पर छः छः छत्तीस, ठीक है। छः छः कितना हो जाएगा आपका, छत्तीस सौ हो जाएगा, और छत्तीस सौ को तीन से मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा, छः तीन अठारह के आठ, हासिल लगा एक, ठीक है, तीन तीन नौ और एक दस, और जीरो जीरो, ठीक है। यहाँ पे कितना हो जाएगा, छः पंजे तीस का जीरो, हासिल लगा तीन, और छः चौक चौबीस, छः पंजे तीस और छः चौक चौबीस, चौबीस तीन कितना हो जाएगा, सत्ताईस, ठीक है।
छः चौक चौबीस, चौबीस तीन सत्ताईस और एक जीरो आ जाएगा, ठीक है। इसको एडिशन कर लीजिएगा फटाफट, तो कितना हो जाएगा, अगर मैं इसमें ऐड करूँगा टू सेवन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, जीरो की जीरो आ जाएगा, जीरो की जीरो आ जाएगा, सात दूनी चौदह पंद्रह के पाँच आ जाएगा, ठीक है, हासिल लगा एक, दो और एक कितना हो जाएगा तीन और एक कितना हो जाएगा तुम्हारा, इसका आंसर जो रहने वाला है तेरह हज़ार पाँच सौ रहने वाला है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है बहुत ही अच्छी प्रकार से खेल गए हैं, ठीक है, तो बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है। आगे देखते हैं थर्टी, फोर्टी टू का आंसर दीजिएगा सभी लोग, इसका आंसर कौन सा रहने वाला है। एक सौ चालीस का तीस परसेंट बराबर चार सौ, आठ सौ चालीस का एक्स परसेंट कितना होगा, ये आपसे पूछ रखा है। यहाँ पर आंसर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है, ठीक है, सभी लोग इसका आंसर देना है, इसका आंसर आपका कौन सा रहने वाला है। देखो यहाँ पर दे रखा है तुम्हारा एक सौ चालीस का मतलब मल्टीप्लाई, का का क्या होता है मल्टीप्लाई, कितना हो जाता है थर्टी, थर्टी परसेंट ही, ठीक है, परसेंटेज में दे रखा है तो परसेंटेज हटाते हैं तो क्या करते हैं, सौ से डिवाइड करते हैं, तो सौ से मैंने डिवाइड कर दिया, ठीक है, बराबर। यहाँ पर दे रखा है तुम्हारा आठ सौ चालीस का, का मतलब मल्टी मल्टीप्लाई है ना, और एक्स और परसेंटेज आएंगे तो क्या करेंगे, सौ से क्या करेंगे डिवाइड करेंगे, ठीक है। सौ से सौ जाएगा कट क्योंकि मल्टीप्लाई में दे रखा है, इसे हमें सॉल्व करना है बस। जीरो से आपका जाता है जीरो कट, तीन से कट जाएगा, तीन दूनी छः बिल्कुल कट जाएगा, तीन से काटते हैं तो तीन दूनी छः और तीन से देखिए तीन अट्ठे कितना हो जाएगा चौबीस, अट्ठाईस, चौदह, चौदह से काटेंगे तो कितनी बार जाएगा, चौदह एकन चौदह, चौदह दूनी कितना हो जाएगा अट्ठाईस, ठीक है। फिर दो से अगर मैं काटूँ इसे तो कितनी बार जाएगा, दो पंजे कितना हो जाएगा दस, तो कितना आ जाएगा एक्स बराबर मान हमारा निकल के आ जाएगा वो कितना हो जाएगा फाइव निकल के आ जाता है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है बहुत ही अच्छे प्रकार से वह खेल गए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का जो आंसर रहने वाला है फोर्टी थ्री, इसका आंसर हमारा कौन सा हो जाता है, ठीक है। निम्नलिखित में से किसका मान छः बटा बीस के बराबर है, तो परसेंटेज में चेंज कर रखा है, ठीक है, कुछ नहीं करना है, परसेंटेज में चेंज करना है, बताइएगा यहाँ पर आंसर कौन सा हो जाएगा। अगर परसेंटेज में चेंज करते हैं तो बता रखा है कि हंड्रेड से क्या करते हैं मल्टीप्लाई करते हैं, दो से दो कट जाएगा, दो पंजे कितना हो जाएगा दस, छः पंजे कितना हो जाएगा तीस। तो जिन लोगों का आंसर तीस परसेंट आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपको जाता है, बहुत ही अच्छे प्रकार से वह खेल गए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन से खेलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा हो जाता है, ठीक है, फोर्टी फोर का आंसर देना है। यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाता है, कह रहा है गुणनखंड के अनुसार इतने का वर्गमूल क्या होगा। अरे वर्गमूल बहुत ही ईजी होता है, आराम से कर सकते हो, ठीक है, मतलब किसी संख्या का वर्ग दे रखा होता है बस, ठीक है। तो हमें क्या है वर्ग का फार्मूला लगा देना है, बस हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। बताएगा यहाँ पर आंसर कौन सा बिल्कुल राइट हो जाता है। अगर मैं तीन तिया की बात करूँ, अगर मैं एक बार बताएगा तैंतीस का अगर मैं वर्गमूल करता हूँ, तैंतीस तैंतीस से मल्टीप्लाई करता हूँ, तीन तिया कितना हो जाएगा नौ, इकाई का अंक नौ आने वाला है भाई, ये तो होने वाला है क्योंकि इकाई का अंक कितना रखा है छः, तो हमारा तैंतीस तो होगा नहीं, तो ऑप्शन कट गया, ठीक है। चार से अगर चार की बात करता हूँ, चार चौक कितना हो जाएगा सोलह, हो सकता है अभी छः चौक छत्तीस हो सकता है, चार चौक सोलह हो सकता है। इसका मतलब ए तो नहीं होगा, बाकी आपके तीन ऑप्शन हो सकते हैं, ठीक है। तो बस इसे सॉल्व करना है, हम कैसे इसे सॉल्व करेंगे, तो फटाफट इसका आंसर दीजिएगा सभी लोग, ठीक है। देखो ऑप्शन नंबर वन तो होगा नहीं, पहली बात। फिर बात करते हैं इन दोनों को देख लेते हैं, ठीक है। अगर मैं चार सौ चार हज़ार छियानवे ही देखा है, जब हम कभी इसको सॉल्व करते हैं तो क्या करते हैं ऑप्शनों में बना लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें वर्गमूल देखा है तो वर्गमूल क्या होता है दो का क्या बना लेते हैं पेयर बना लेते हैं, ठीक है। ये किसके आसपास है ये आपको बताना है, ठीक है, किसके स्क्वायर के आसपास है, छः किसके इकाई के अंक में आता है आपको बताना है। एक तो चार के में आता है, एक किसमें आता है छः के में आता है, ये किसमें आता है, चार के में आता है या फिर छः में आता है, ठीक है। रुकिएगा, हाँ तो फ्रेंड्स यहाँ बात करते हैं, ठीक है, थोड़ी सी हाँ दिक्कत हो गई थी, रुकिएगा। अगर हम बात करते हैं, यहाँ देखा है तुम्हारा, ठीक है, चार हज़ार छियानवे देखा है, इकाई के अंक में जो छः आता है किसमें आता है, या तो चार चौक सोलह आएगा या फिर छः छंग छत्तीस आएगा, ठीक है। तो इकाई के अंक में बस इनमें ही आ सकता है, बाकी किसी में आपका छः नहीं आता है, ठीक है। अब यहाँ बात करते हैं, दो के पेयर हम बना लेते हैं, ठीक है। चालीस किसके स्क्वायर के करीब में है ये आपको बताना है। छः छंग कितना होता है, अगर छः के स्क्वायर की बात करूँ छः छंग कितना होता है, छत्तीस होता है, ठीक है। और यहीं बात करूँ आगे नौ की, नौ का स्क्वायर की बात करूँ कितना होता है, इक्यासी होता है। चालीस किसके करीब में पड़ता है ये आपको बताना है, ठीक है। चालीस किसके करीब पड़ता है, तो आप कहोगे छः के करीब में हो जाएगा चालीस, क्योंकि अट्ठो कितना हो जाएगा चौंसठ, सात सत्ते कितना हो जाएगा, एक और लगा लेते हैं, सात सत्ते कितना हो जाएगा उनचास, ठीक है। अगर सात के स्क्वायर की बात करते हैं, सात सत्ते कितना हो जाएगा उनचास। तो बताना है चालीस किसके करीब में है, चालीस किसके करीब में है, तो आप कहोगे भाई सिक्स के करीब में है चालीस, तो कौन सा लेंगे, सिक्स ही लेना है, और छोटा वाला है तो छोटा वाला ही लेंगे, ठीक है। तो छोटा वाला कौन सा हो जाएगा चौंसठ। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, ठीक है, सिक्सटी फोर, बहुत ही अच्छी प्रकार से वह खेल गए हैं। कुछ नहीं करना है इसमें, वर्गमूल करना है, ठीक है। वर्गमूल मतलब क्या होता है, किसी का स्क्वायर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। वैसे तो आपको देखो स्क्वायर थर्टी तक याद होना चाहिए, ठीक है, और क्यू जो है, संख्याओं के क्यू जो हैं बीस तक का क्यू आपको याद होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है तुम्हारा दो मल्टीप्लाई तीन मल्टीप्लाई पाँच, ठीक है, और तीन मल्टीप्लाई पाँच मल्टीप्लाई सात, लघुत्तम समर्थक क्या है। अरे बिल्कुल इजी पूछ रखा है, ठीक है, आपसे देसी फार्मूला दे रखा है, बस आराम से कर सकते हो इसके लिए, ठीक है। दो है, तीन है और पाँच है, और एक संख्या का जो काट कर दे रखा है उन्होंने, थ्री है, फाइव है, ठीक है, थ्री है, फाइव है और कितना है सेवन है। अगर मैं इसे सॉल्व करता हूँ, सीधी बात क्या दे रखा है तुम्हारा, लघुत्तम समर्थक देखा है, तो मतलब जो मिलता है वो उतार लेते हैं, जो नहीं मिलता है वो भी उतार लेते हैं। लघुत्तम समर्थक जो महत्तम होता है मतलब एच सी एफ होता है, ठीक है, उसमें हम क्या करते हैं, जो मिलता है सिर्फ वही उतारते हैं, मगर जो एल सी एम होता है उसमें दोनों उतारते हैं, जो मिलता है वो भी उतारते हैं, जो नहीं मिलता है वो भी। तो यहाँ पर दो नहीं मिल रहा है तो दो भी उतार लेंगे, ठीक है, मल्टीप्लाई। तीन मिलता है तो तीन उतार लेंगे यहाँ पर, ठीक है, और फाइव मिल रहा है तो फाइव भी उतार लेंगे, और जो नहीं मिलता है वो भी उतार लेते हैं। तो यहाँ पर कौन कौन से आ जाएंगे, दो तीन पाँच सात, दो तीन पाँच सात। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, बहुत ही अच्छा खेल गए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ से आपके अब भाग फोर स्टार्ट होता है, कौन सा भाग फोर आपका स्टार्ट होता है, बुद्धि और सामान्य बुद्धिमत्ता, इसे हम रीजनिंग भी कहते हैं, ठीक है, जिसे हम रीजनिंग कहते हैं, जिससे आपके एग्जाम में पाँच क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो फटाफट इनको भी देख लेते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन दे रखा है आपका, पहला क्वेश्चन आपका दे रखा है तुम्हारा फोर्टी सिक्स दे रखा है तुम्हारा, किसका सीरीज का क्वेश्चन है, आराम से कर सकते हो इसके लिए, ठीक है। दे रखा है तुम्हारा सत्रह, फिर इक्कीस, फिर ट्वेंटी थ्री, फिर ट्वेंटी सेवन, फिर आपका ट्वेंटी नाइन है, थर्टी थ्री है, थर्टी नाइन है। आगे पूछ रखा है आपका कौन सा आने वाला है। एक बात बताइएगा, इतना मुझे कंफर्म है कि बहुत तेज़ी से संख्या नहीं बढ़ रही है, तो मल्टीप्लाई तो हो नहीं रहा है, ठीक है। एडिशन हो सकता है, तो एडिशन की बात करूँ, सात और एक कितना हो जाएगा, आठ होना चाहिए, एडिशन भी नहीं हो रहा है, ठीक है।
अब क्या कर सकते हैं यहाँ पर, बस एक ही हमारा फार्मूला बचता है, डिवाइड भी किसी का नहीं हो रहा है, तो एक ही फार्मूला है कि इनका अंतर देख लिया जाए, ठीक है। तो अंतर की बात करते हैं, यहाँ पर अंतर हमारा कितने का है, तो तीन और एक कितना का है, चार प्लस हो रहा है, ठीक है। अगले की बात करता हूँ, अगले कितना हो रहा है, तो इक्कीस से तेईस प्लस कितना हुआ, दो ऐड हुआ। आगे की बात करता हूँ, फिर फोर फोर ऐड हो रहा है, फिर कितना हो रहा है, टू ऐड हो रहा है, फिर कितना हो रहा है, आ, फोर ऐड हो रहा है, फिर की बात करूँ फिर टू ऐड हो रहा है, थर्टी थ्री, फिर थर्टी नाइन हुआ, सॉरी यहाँ पर कितना हुआ, थर्टी नाइन हो रहा है, यहाँ पर टू ऐड हुआ, यहाँ पर फोर ऐड हुआ, आगे कितना ऐड हुआ यहाँ पर थर्टी नाइन, यहाँ पर सिक्स ऐड हुआ है, यहाँ पर कितना हुआ, सिक्स ऐड हुआ, तो यहाँ पर तो कोई सीरीज नहीं बनी फिर तो, तो यहाँ पर फोर ऐड होगा, इसका मतलब प्लस फोर ऐड करूँगा तो कितना हो जाएगा, ये फोर्टी थ्री पहुँच जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल यही आपका आंसर रहने वाला है। तो जिलों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, बहुत ही अच्छे प्रकार से खेल गए हैं, ठीक है। सीरीज का क्वेश्चन था, थोड़ा सा यहाँ पर जाके घूम गया, मगर फोर तो ऐड हो ही रहा है, ठीक है, फोर तो ऐड यहाँ पर होना ही होना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि फोर में कोई भी उन्होंने छेड़छाड़ नहीं की। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा फोर्टी सेवन का। यहाँ दे रखा है तुम्हारा छाता धूप से संबंधित है, तो ओजोन परत जो है वो किससे संबंधित हो जाती है, ये आपको बताना है, ठीक है। ये अस्पृश्यता का क्वेश्चन आपका हो जाता है रीजनिंग से रिलेटेड। तो देखो छाता की बात करते हैं किससे है, धूप। छाता किसको रोकता है, धूप को। तो ओजोन परत जो है किसको रोकती है, पराबैंगनी किरणों को रोकती है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, बहुत ही राइट आंसर आपका हो जाता है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर्टी एट। देखा है तुम्हारा किसी कोड भाषा में इतने को इतने लिखा जाता है, तो उसी कोड भाषा में इतने को किस रूप में लिखा जाएगा, ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखो एफ दे रखा है, ए है, आर है, एम है, ई है और कौन सा है, आर है। तो पूछ रखा है तुम्हारा R E M R A और एफ। कर क्या रहा है ये, इसको ले आया, इसको मतलब आपस में क्या कर दिया, इधर उधर उसने कर दिया है, ठीक है। बस यही हमें करना है और बाकी कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो इसको ही क्या है, बिल्कुल सेम इधर कर दीजिएगा जिसका पूछ रखा है। तो यहाँ पर पूछ रखा है तुम्हारा जी आई वी, ठीक है, ए एल ई और क्या देखा है एल। तो इसको क्या करना है, इसे शुरू में लाना है एल, इसको क्या करना है लास्ट, लास्ट में लाना है, ठीक है। तो इस बस दो को चेक करते हैं पहली बात तो, अगर दो यहाँ पर दिखता है और भी तब हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एल और जी देखना है, तो एल शुरू में कहाँ दे रखा है, बस एक ही में दे रखा है, ठीक है, एल। तो यही क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, बहुत ही अच्छा खेल गए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन का फटाफट आंसर दे जाए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है, फोर्टी नाइन। देखा तुम्हारा, यदि बी की माता ए की माता की पुत्री है तो ए का बी से क्या नाता है, ये आपको बताना है। ब्लड, ब्लड रिलेशन का आपका क्वेश्चन हो जाता है, बहुत ईजी क्वेश्चन होते हैं, आराम से कर सकते हो, ठीक है, बिल्कुल। देखा यदि बी की माता, बी की माता ए की माता की पुत्री है बी की जो माता है, मैंने बी की माता मान ली क्योंकि माइनस क्या हो जाएगा, बी की माता, ठीक है। बी की माता और एक पीढ़ी ऊपर है तो मैंने एक पीढ़ी कहाँ ली, एक पीढ़ी इससे ऊपर ले ली, ठीक है। बी की माता ए की माता की, वही ए है, इसकी माता की पुत्री है, इसकी माता की पुत्री है, इसका मतलब इसकी माता की पुत्री मतलब एक कौन, एक खुद है उसकी पुत्री, ठीक है। तो इसकी ए कहाँ जाएगा, ए यहाँ जाएगी, ठीक है, और उसकी माँ कहाँ जाएंगी, ऊपर चली जाएंगी। तो कह रहा है तो ए का बी से क्या नाता है, मतलब ए जो है वो बी का कौन है, ये आपसे पूछा है। जिसके पीछे से होता है उससे पूछता है कि ए का बी से क्या नाता है, तो बी का कौन लगता है ए, तो बी का कौन लगता है ए, तो बात करूँ माँ यहाँ पर लगती है, तो जिन लोगों का आंसर यहाँ पर कौन सा हो जाता है भाई, पिता, सॉरी माता की पुत्री है, ए की माता, ए की माता की पुत्री है कौन, बी। रुकिएगा रुकिएगा, यहाँ पर थोड़ा सा घुमाकर क्वेश्चन रखा है। यदि बी की माता, बी की माता, बी की माता है, ठीक है, ए की माता की, ए की माता की पुत्री है, तो ठीक है, पुत्री है मतलब खुद है ये, ठीक है। तो ए का बी से क्या संबंध है, ए कौन लगेगा बी का, तो ये तो लेडीज है, तो क्या लगेगी, इसकी माँ लगेगी। पिता, मामा, भाई या फिर चाचा, पुत्री है कह रहा ना, माता की पुत्री है, तो यहाँ पर ऐसा कोई डिसीजन तो हो ही रहा भाई, पिता, माता, भाई, चाचा। बी की माता, बी की माता ए की माता की, ए की माता की पुत्री है, बी की माता ए की माता की पुत्री मतलब ए खुद है तो पुत्री है, यहाँ पर तो उसकी माँ होना चाहिए। यहाँ पर भी क्वेश्चन में कुछ टिपिकल दे रखा है, ठीक है, क्वेश्चन जो है वो गलत दे रखा है यहाँ पर, ठीक है, क्वेश्चन यहाँ पर गलत दे रखा है। अगर यहाँ पर पुत्र कहता कि वह पुत्र है तो उसका पिता हो सकता था, ठीक है, तो वह उसका पिता हो सकता था, मगर यहाँ पर उसने घुमा कर दे रखा है कि पुत्री है, तो भैया क्वेश्चन ही क्या है, गलत दे रखा है, आपको इसका एफएम मिलेगा, ठीक है, इसका फुल मार्क्स मिलने वाला है आपके लिए, इसका एफएम मिलेगा आपके लिए, ये क्वेश्चन ही गलत है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, फिफ्टी क्वेश्चन, और ये हमारा लास्ट ही क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है। कह रहा है तुम्हारा उदित होते हुए, ये आपका डायरेक्शन का क्वेश्चन है, ठीक है, डायरेक्शन का इसको सॉल्व करना है कि उदित होते सूर्य की ओर अपनी पीठ करके रेशम, रेशमा, सॉरी उदित दे रखा है, ठीक है, उदित मैं समझा कि सूर्य उदय हो रहा है, ठीक है, उदित होते हुए सूर्य, सूर्य की ओर उसकी पीठ करके रेशमा चलना शुरू करती है। कुछ मिनट बाद वह बाएं घूम जाती है और चलती रहती है, तब थोड़ी देर वह, थोड़ी देर बाद वह घूम जाती है, कहाँ पर, दाएं, ठीक है, और फिर बाएं घूमती है। इस क्षण वह किस दिशा में जा रही है ये आपको बताना है, ठीक है। डायरेक्शन का क्वेश्चन है, आराम से जिस प्रकार से क्वेश्चन कहता जाए उसी प्रकार से चलते जाना है, बस हमारा आंसर हो जाएगा। देखा है तुम्हारा उदित होते हुए, उदित हो रहा है मतलब सूर्य निकल रहा है, कहाँ से, पूरब से निकलेगा, पूरब कहाँ होता है, इस साइड में, ठीक है, तो सूर्य कहाँ से निकलेगा, यहाँ से निकलेगा।
सीधी बात, ठीक है। अब वो कह रहा है उदित होते हुए सूर्य की ओर पीठ करके कौन चलती है, रेशमा चलती है, मतलब कहाँ जा रही है, इस ओर जा रही है, ठीक है। कहाँ जा रही है, पश्चिम की ओर जा रही है। कुछ मिनट बाद वह बाएं घूम जाती है, तो बाएं कहाँ होगा, इस साइड में होगा इसका, बाएं घूम जाती है और फिर चलना चलती रहती है। तब थोड़ी देर के बाद वह कहाँ घूमती है, दाएं, तो दाएं कहाँ होगा भाई, दाएं हो जाएगा इस साइड में, ठीक है। तो दाएं घूम जाती है और फिर वह बाएं घूमती है, फिर बाएं घूमती है, इस साइड में फिर घूमेगी। तो कह रहा है इस क्षण वह किस दिशा में जा रही है, तो आपको पता है ये डायरेक्शन कौन सा है, ये पूरब होता है, ये पश्चिम, ये उत्तर, ये क्या हो जाएगा, दक्षिण हो जाएगा। तो दक्षिण यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। एक बताएगा, अगर इस साइड में पूरब मानेंगे तो इस साइड, अगर इस साइड में पूरब मान लेंगे तो कहाँ जाएगी, इस साइड में जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर दो डायरेक्शन आपके बन जाती हैं, एक तो बन जाती है आपकी दक्षिण या बन जाती है उत्तर। अब यहाँ पर दो डायरेक्शन बनेंगी तो बताना है कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो दक्षिण और पश्चिम राइट होगा, क्योंकि यहाँ पर दो ऑप्शन दे रखे हैं, तो दो ऑप्शन आपके हो जाएंगे, दक्षिण सॉरी दक्षिण हो जाएगा और उत्तर हो जाएगा, है ना, दक्षिण हो जाएगा और उत्तर हो जाएगा। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आपको हो जाता है, बहुत अच्छे खेल, अच्छा आप खेल गए हो, ठीक है क्वेश्चन से। तो बात करते हैं यहाँ पर आपके फिफ्टी क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। अगर किसी के यहाँ पे क्या बताना है, अपना स्कोर बताना है भी, फिफ्टी क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। तो बताना है स्कोर कि आज का स्कोर आपका कितना रहा है, और वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, ठीक है। सीधी बात तो रही ये। और एक महत्वपूर्ण सूचना आपके लिए, अगर किसी को राम सिंह यादव जो राम Army GD के जो बुक आती है, ठीक है, उसका पचास प्रैक्टिस सेट आते हैं, पचास प्रैक्टिस, पचास प्रैक्टिस सेट वाली जो बुक आती है आपकी राम सिंह यादव की, अगर किसी को चाहिए तो बिल्कुल आप हमारे लिंक, लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, ओनली पच्चीस रुपये में आपको यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। अगर आपको राम सिंह यादव की बुक चाहिए तो वो भी ओनली पच्चीस रुपये में आपको मिल जाती है। डिस्क्रिप्शन में दोनों की बुकों का क्या है, लिंक दे रखा है, ठीक है। अगर दोनों बुक का कॉम्बो चाहिए तो आपको ओनली पचास रुपये में दोनों की दोनों बुकें आप हमसे खरीद सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आराम से परचेस कर सकते हैं। अगर आप बुक स्टोर से खरीदोगे तो कम से कम आपको ढाई सौ रुपये करना पड़ेंगे दोनों बुक के, ठीक है। यहाँ पे ओनली आपसे पच्चीस रुपये, पचास रुपये, सॉरी पच्चीस, पच्चीस, पचास रुपये आपसे लिए जा रहे हैं, ठीक है। अगर आपको प्रैक्टिस सेट वाली बुक खरीदना है तो आप खरीद सकते हैं, जैसे पचास प्रैक्टिस सेट आपको देखने को मिलेंगे। और अगर बुक खरीदना है तो बुक खरीद सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को क्या करना है, शेयर कर देना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।